MIRA BHYANDER शहर में गणपति बप्पा का विसर्जन पूरी तरह से रहा बप्पा के भरोसे। मनपा प्रशासन द्वारा गैर जिम्मेदाराना तरीके से पंडाल लगाने की परमिशन बांटना पड़ गया भारी। सड़क पर लगे पंडालों में घंटों घंटों तक लोग कतार लगाकर वड़ा पाव और चाट खाने की लाइन में खड़े दिखाई दिए। वहीं रात होते होते वड़ा पाव और नाश्ता बांटने वाली संस्था के पदाधिकारी अपनी फोटोबाजी के चक्कर में कचरे का अंबार लगाकर चले गए। अब इस लापरवाही के जिम्मेदार संस्था पर मनपा क्या कार्रवाई करती है, ये तो आने वाला समय बताएगा। दूसरी तरफ MIRA BHYANDER में गणपति बप्पा का विसर्जन करने आए भक्तगण और त्यौहार का आनंद लेने आए आम जनता दोनों ही ट्रैफिक पुलिस और मनपा प्रशासन की लापरवाही के चलते पूरी तरह से परेशान और हताश नजर आए। गौरतलब है कि हर साल अनंत चतुर्दशी को MIRA BHYANDER शहर की ज़्यादातर बप्पा की मूर्तियां जेसल पार्क चौपाटी पर विसर्जन की जाती हैं, जिसके लिए ट्रैफिक पुलिस और स्थानिक पुलिस मिलकर शहर के सभी चार पहिया वाहन और ऑटो रिक्शा पूरी तरह से बंद करने का आह्वान करते हैं। लेकिन इस बार आह्वान तो किया गया, पर इसका पालन दूर दूर तक नहीं किया गया। परिणाम यह रहा कि विसर्जन के लिए निकली मूर्तियां और आम जनता अपने अपने वाहनों के साथ घंटों जाम में फंसे नजर आए। यही नहीं, ट्रैफिक पुलिस विभाग के कर्मचारियों ने आम जनता को उनके हाल पर छोड़ मोबाइल में रील देखना शायद ज़्यादा ज़रूरी समझा। रही बात मनपा प्रशासन की, तो मानो चौपाटी पर एक मंच बनाने के अलावा गणपति विसर्जन को लेकर उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं थी। जहां एक तरफ पुलिस प्रशासन पूरी रात से सुबह के नौ बजे तक सैकड़ों मूर्तियों के विसर्जन में पूरी तरह से सहयोग देते और जद्दोजहद करते नजर आ रहे थे, वहीं मनपा प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी पल्ला झाड़ कर घर को रवाना हो गए। नतीजा ये रहा कि क्रेन की व्यवस्था कई घंटों बाद शुरू हुई। मंच से संचालक गायब होने के कारण समन्वय की कमी नजर आई। गणपति बप्पा का विसर्जन करने आए मंडल पदाधिकारियों ने जहां पुलिस विभाग का धन्यवाद किया, वहीं मनपा के इस रवैये पर खेद जताया और इसे लापरवाही भरा कृत्य बताया।